हेलो स्टूडेंट्स, मैं aquib javed आज अपने class the core the concept class में आप सबका स्वागत करता हूं। पिछले या प्रीवियस क्लास में हमने earthquake पढ़ा था, आज के क्लास भी हम earthquake के अंतर्गत पढ़ेंगे और एक क्लास जो नेक्स्ट क्लास होगा उसके अंतर्गत हम earthquake पढ़ेंगे। यानी earthquake का लगभग तीन क्लास हो गए। अब तक जो हमने earthquake पढ़ा था उसमें देखा हमने कि earthquake क्या है, earthquake के प्रकार कितने हैं गहराई के आधार पर, और उसकी तीव्रता को निर्धारित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो तीव्रता को निर्धारित करने वाले दो कारक के बारे में हमने देखा था। आज भी हम उसी के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं, यानी कि भूकंप की तीव्रता निर्धारित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं उसके अंतर्गत आज हम पढ़ने वाले हैं। तो उसी को हम हेडलाइंस देते हैं कल की तरह। तो तीव्रता को निर्धारित करने वाले, तीव्रता को निर्धारित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, इसके बारे में हम कल पढ़े थे कि तीव्रता को निर्धारित करने का क्या मतलब है। यदि भूकंप की उत्पत्ति होती है और उसकी तीव्रता अधिक होती है तो तीव्रता अधिक होने के कारण उसकी, उससे होने वाली क्षति जो है या जान माल की जो भी नुकसान है उसकी मात्रा में वृद्धि होगी, और intensity कम होगी तो उसकी मात्रा में कम आएगी, यानी कि नुकसान कम होगा, उथल-पुथल की प्रक्रिया कम होगी, विनाश कम होगा। और वहीं यदि तीव्रता अधिक है तो विनाश की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, बड़े लेवल पे उथल-पुथल की प्रक्रियाएं होंगी। तो उन्हीं चीज़ों को निर्धारित करने वाले यानी तीव्रता को निर्धारित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, इसके अंतर्गत हम कल पढ़ रहे थे। हमने देखा कि दो कारक, पहला था भूकंप मूल की गहराई, भूकंप मूल की गहराई, और दूसरे के अंतर्गत हमने पढ़ा था भूकंपीय, भूकंपीय तरंग। भूकंपीय तरंग तीन प्रकार के होते हैं और तीनों की तीव्रता अलग-अलग होती है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है चट्टानी, चट्टानी संरचना और संगठन। उनकी संरचना क्या है और उनकी बनावट क्या है, उसके आधार पर आज हम पढ़ेंगे। ये तय करता है कि भूकंप की तीव्रता कितनी होगी, कैसी होगी। भूकंप मूल की गहराई के अंतर्गत हमने देखा था कि भूकंप की गहराई जितने अंदर होगी, पृथ्वी के सतह के जितने अंदर होगी उसकी तीव्रता में कमी आएगी, और पृथ्वी के सतह के जितने नज़दीक होगी भूकंप मूल उद्गम केंद्र या फोकस, जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है भूगर्भ में, जहां ऊर्जा क्रिएट होता है, ऊर्जा की उत्पत्ति होती है, उस जगह को वहीं पे कंपन होता है और कंपन के कारण भूकंप की उत्पत्ति होती है। तो भूगर्भ की वो जगह, भूगर्भ यानी कि भूमि के अंदर, गर्भ के अंदर, वो जगह जहां भूकंप को सबसे पहले महसूस किया जाता है उसको भूकंप मूल उद्गम केंद्र या फोकस बोलते हैं।
उसकी गहराई जितने अंदर होगी भूगर्भ में, तीव्रता उसकी उतना ही कम होगी, और जितने सतह के नज़दीक होगा उतनी ही उसकी तीव्रता अधिक होगी, ज़्यादा विनाशकारी करेगी। भूकंपीय तरंग के अंतर्गत हमने देखा था कि तीन प्रकार की भूकंपीय तरंग है, प्राथमिक तरंग, द्वितीयक तरंग और तृतीयक तरंग, primary wave, secondary wave और टर्सरी वेव। इनमें जो है primary wave की तीव्रता सबसे कम है, एस तरंग की जो तीव्रता है वो पी तरंग से ज़्यादा है, और एल तरंग की तीव्रता जो है सबसे सर्वाधिक है, यानी कि एल तरंग जो है विनाशकारी है, डिस्ट्रक्टिव है, उसके intensity इतना ज़्यादा है कि उथल पुथल की प्रक्रिया काफ़ी ज़्यादा होती है। दो चीज़ों के बारे में हमने देख लिया था। आज जो हमें पढ़ना है वो चट्टानी संरचना और संगठन के बारे में पढ़ना है कि चट्टान की जो संरचना है और संगठन है वो कैसे जो है भूकंप की तीव्रता को निर्धारित करते हैं। तो सबसे पहले हम चट्टानी संरचना और संगठन के अंतर्गत देखते हैं एक चीज़ की भ्रंश घाटी, भ्रंश घाटी या भ्रंश तल, भ्रंश तल। जहां भी भ्रंशन की प्रक्रिया हुई है पृथ्वी के सतह पर, जहां भी भ्रंश की प्रक्रिया हुई है वो क्षेत्र जो है भूकंप की तीव्रता से कि उसकी संवेदनशीलता के हिसाब से ज़्यादा संवेदनशील है या खतरनाक है। भ्रंश घाटी, भ्रंश घाटी विश्व में जिस भी क्षेत्र में आप देख लें, अगर उन क्षेत्रों में भूकंप की उत्पत्ति होती है तो भ्रंश घाटी के कारण उसकी तीव्रता में और अधिक वृद्धि हो जाएगी, और भ्रंश घाटी अपने आप में भूकंप की उत्पत्ति के लिए एक कारक है, क्योंकि भ्रंश घाटी के ही दोनों तरफ जो प्लेट है एक दूसरे से दूर जाते हैं और उसमें भ्रंशन की क्रिया होती है, जिसके कारण भूकंप की उत्पत्ति होती है। इसके, इसको भी हम बड़ी विस्तार से देखेंगे प्लेटो संचलन के बारे में, यानी कि प्लेट का जो संचलन हुआ है उसके संदर्भ में कैसे भूकंप की उत्पत्ति होती है। लेकिन फिलहाल यहाँ पे भ्रंश घाटी जो है भूकंप की तीव्रता को बढ़ा देती है, क्योंकि ये एक नहीं है, इसकी चट्टानों की संरचना संगठित नहीं है, ये भ्रंश है, इनका भ्रंशन हुआ है, और यदि इसमें भूकंप की तीव्रता होगी, भूकंप आएगी, तो इसकी तीव्रता अधिक हो जाएगी, तीव्रता अधिक। कोई भी क्षेत्र यदि संगठित नहीं है, असंगठित है, कोई भी क्षेत्र किसी भी चट्टान से निर्मित क्षेत्र है, यदि वो संगठित नहीं है तो उसमें भूकंप की तीव्रता में वृद्धि होगी। भ्रंश घाटी क्या है? भ्रंश घाटी संगठित नहीं है, भ्रंश हुआ है, उसका टूटा टूटा हुआ है, वो क्षेत्र जो है बिखरा हुआ है या दो भागों में बटा हुआ है। यही कारण है कि भ्रंश घाटी के समीप हम जाएं तो भूकंप की तीव्रता में वहां वृद्धि हो जाती है। चट्टानी संरचना और संगठन के अंतर्गत एक चीज और देख सकते हैं कि ज्वालामुखीयता, यह भी कहीं ना कहीं चट्टान से ही रिलेटेड है। ज्वालामुखीयता या ज्वालामुखी की विस्फोटकता, इसको भी ऐसे भी बोल सकते हैं, ज्वालामुखी की विस्फोटकता।
ज्वालामुखी की विस्फोट जितनी अधिक होगी उसके भूकंप की तीव्रता उतनी ही अधिक होगी। ये चीज मान लेना है। ज्वालामुखी की विस्फोटकता जितनी अधिक होगी भूकंप की तीव्रता, इसको देखते हैं कैसे ये पॉसिबल है, भूकंप की तीव्रता उतनी ही ज़्यादा होगी। जब भूकंप, जब ज्वालामुखीय प्रक्रिया होता है तो दो प्रकार के ज्वालामुखीय प्रक्रिया होता है। एक तो जब लावा पृथ्वी के सतह पर आते हैं, यदि उनकी मैग्मा पतला हो, क्षारीय हो, तो वो बड़ी आसानी से शानदार प्रकार आराम से पृथ्वी के सतह पर आकर फैल जाते हैं। लेकिन एक प्रकार की ज्वालामुखीयता यह भी होती है कि उसमें विस्फोट होता है, विस्फोट की प्रक्रिया होती है और लावा के जो पार्ट हैं, जो उसमें जिन जिन चीज़ों से लावा मिलकर बना होता है, उनका विस्थापन काफ़ी दूर दूर तक होता है। ये हवा में उड़ते हुए दूसरे तरफ जाकर गिरते हैं। तो ये वाली प्रक्रिया जो विस्फोटकता के साथ होती है, ये जो है भूकंप की तीव्रता को बढ़ा देती है। कैसे, तो हम देखते हैं। अम्लीयता का हमने प्रीवियस क्लास में ही पढ़ा था, अम्लीयता का, अम्लीयता में वृद्धि होगी तो गाढ़ापन में वृद्धि होगी। किसकी गाढ़ापन, किसकी अम्लीयता? लावा की अम्लीयता यदि ज़्यादा है तो लावा का गाढ़ापन ज़्यादा होगा, और लावा का गाढ़ापन ज़्यादा है, गाढ़ापन ज़्यादा है तो विस्फोटकता ज़्यादा होगी, विस्फोटकता ज़्यादा होगी। एक तो रीजन ये हो सकता है ज्वालामुखी के प्रक्रिया में कि लावा जो है वो गाढ़ापन है, उसमें वो गाढ़ा है, काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा है, पतला रहता तो आसानी से कहीं से भी निकल जाता, लेकिन ये गाढ़ा लावा है और इस ये जब निकलेगा तो विस्फोट होगा। ज्वालामुखी के संदर्भ में एक चीज़ और देख सकते हैं कि यदि इसमें जल की मात्रा ज़्यादा है या एक अनुपात में है तो भी विस्फोटकता ज़्यादा होगी। क्योंकि यदि जल की, जल की मात्रा उसमें पर्याप्त है तो उससे होगा क्या, तापमान तो बहुत ज़्यादा है, तापमान की अधिकता है, तापमान में तो कोई कमी है नहीं, पत्थर पिघलाने के लिए जितना टेम्परेचर चाहिए वहाँ पर टेम्परेचर है। जब उसमें जल की मात्रा मिलेगी तो गैस क्रिएट होगा, गैस उत्पन्न होगा, गैस की उत्पत्ति होगी, और ये गैस जितना ज़्यादा अधिक होगा वो लावा को उतना ही तेज पृथ्वी की सतह की तरफ लाएगा। यानी कि गैस की प्रक्रिया जो है पृथ्वी के अंदर लावा की जो निर्माण हो रहा है उनको सतह की तरफ लाने में ज़्यादा सहयोग प्रदान करता है। और यह गैस, यहाँ पे हम ऐसे ही बोल सकते हैं, यदि जल की मात्रा, ज़्यादा है या अनुपात में है, हम बोल सकते हैं कि एक, एक अनुपात में है, तो होगा क्या, यहाँ पे गैस की मात्रा, गैस की मात्रा में वृद्धि होगी और गैस की मात्रा जितना अधिक होगा ये संभावना ज़्यादा हो जाता है कि पृथ्वी के सतह तक लावा पहुंचे, क्योंकि उसको ट्रांसपोर्ट कराने का काम कौन करता है, तो लावा को ट्रांसपोर्ट कराने का काम जो करता है गैस की मात्रा ही करती है। लावा ऐसे भी पृथ्वी के सतह तक पहुंच सकता है, लेकिन जब उसमें गैस की मात्रा अधिक होगी तो लावा का प-, सतह पर पहुंचने की संभावना जो है बढ़ जाती है। और ये गैस जब पृथ्वी के सतह से निकलता है, अगर गैस की मात्रा ज़्यादा है, गैस की मात्रा ज़्यादा है तो जब ये गैस निकलेगा पृथ्वी के सतह को तोड़ते हुए तो विस्फोटकता भी ज़्यादा होगी, और विस्फोटकता ज़्यादा होगी तो तीव्रता भी भूकंप की ज़्यादा होगी। यानी ज्वालामुखी के विस्फोटकता को प्रभावित करने वाले दो कारक हो सकते हैं, या हम बोल सकते हैं कि तीन कारक भी हो सकते हैं। एक तो उसका गाढ़ापन, यदि लावा ज़्यादा गाढ़ा है तो पृथ्वी के सतह से जब वो निकलेगा तो विस्फोट करेगा। यदि जल की मात्रा ज़्यादा है, या हम ये कहें कि गैस की मात्रा ज़्यादा है, दोनों यहाँ पे लगभग कॉमन सेंस है, जल रहेगा तो ही गैस का निर्माण होगा। सामान्यतः यह है कि जितनी जल की मात्रा पर्याप्त मात्रा में चाहिए उतना अगर रहे तो गैस का निर्माण पर्याप्त मात्रा में होगा, और जितनी गैस की मात्रा में वृद्धि होगी, गैस की मात्रा में वृद्धि होगी, विस्फोटकता उतना ही ज़्यादा होगा, और विस्फोटकता ज़्यादा होगा तो तीव्रता में वृद्धि होगी, यानी कि विनाशक होगा, विनाश की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, पृथ्वी के सतह पर उथल-पुथल की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, जान माल की क्षति ज़्यादा होगी। ये चीज़ें जो है पृथ्वी के सतह पर होती हैं। तो इन चीज़ों को अभी तक हमने चट्टानी संरचना और संगठन के बारे में, चूँकि चट्टान कहीं ना कहीं लावा से ही बना है, इसलिए हमने ज्वालामुखीयता को इसी के अंतर्गत रखकर पढ़ना बेहतर समझा। अब इसका जो तीसरा पार्ट है उसको देखते हैं। तीसरे पार्ट के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि चट्टानी संरचना मुलायम, मुलायम और असंगठित हो तो इसकी तीव्रता अधिक हो जाती है। मुलायम और असंगठित हो, यानी चट्टानी संरचना यदि मुलायम है या असंगठित है, संगठित नहीं है, तो इसकी तीव्रता जो है इंक्रीज करेगी। इसका मतलब यहाँ से पहले एक चीज़ समझ लेना जरूरी है कि यदि कोई भी चट्टानी संरचना जो है या तो मुलायम है या तो असंगठित है, इसके क्या मतलब हो सकते हैं, भूकंप की तीव्रता से इसका क्या संबंध है। तो हम इतना कह सकते हैं कि जिन भी पदार्थ में या जिन भी चट्टान में यदि फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, वो चट्टान, वो क्षेत्र, वो प्लेट, हम कह सकते हैं कि जिन भी प्लेट में या स्थल मंडल में या चट्टान में जिनमें फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, वो भूकंप की तीव्रता से ज़्यादा प्रभावित होंगे, यानी उनकी तीव्रता ज़्यादा होगी, उन क्षेत्रों में जो है नुकसान ज़्यादा होंगे। वही चीज़ हम यहाँ पे कह रहे हैं कि यदि चट्टानी संरचना मुलायम और असंगठित हो, यदि चट्टानी संरचना मुलायम और असंगठित होगा तो इसमें फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, और जब ये प्रक्रिया ज़्यादा होगी तो भूकंप की तीव्रता भी ज़्यादा होगी। क्योंकि तरंग बार-बार तरंग के द्वारा कोई क्षेत्र यदि सिकुड़े या फैलाव हो उसमें लगातार, तो बार-बार अपने जगह से फैलेगा सिकुड़ेगा, तो तीव्रता वहाँ पे भूकंप की तीव्रता ज़्यादा हो जाएगी और क्षति की प्रक्रिया ज़्यादा होगी। हम देखते हैं इसे संगठित कौन-कौन से क्षेत्र हो सकते हैं जहाँ फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया हो सकती है या संभावित है। तो हम एक तो ये कह सकते हैं कि मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र, मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र, जो स्टूडेंट प्रीवियस क्लास या डेन्यूडेशन वाला प्रोसेस पढ़ चुके हैं उनके लिए यह समझना आसान है। जो स्टूडेंट डायरेक्ट इस क्लास को देख रहे हैं उनके लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा, समझ में तो आएगा लेकिन क्लियरिटी उतनी नहीं होगी। तो बेहतर होगा कि आप डेन्यूडेशन से रिलेटेड जो क्लास है उसको बेहतर तरीके से समझें। तो दूसरा क्षेत्र जो है जलोढ़क मृदा वाला क्षेत्र, जलोढ़क मृदा वाला क्षेत्र। ये दोनों क्षेत्र की एक विशेषता ये है कि इनकी संरचना मुलायम और असंगठित है, और दोनों संरचना, दोनों क्षेत्र के बारे में हम ये कह सकते हैं कि यदि भूकंप आता है तो इसमें फैलाव और सिकुड़न जैसी प्रक्रिया सामान्य बात है, क्योंकि ये संगठित नहीं है, या तो मुलायम है या तो असंगठित है। हम जलोढ़क मृदा के संदर्भ में कह सकते हैं कि ये मुलायम संरचना है, ये मुलायम है, और मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र के संदर्भ में कह सकते हैं कि ये असंगठित है, संगठित नहीं है। जलोढ़क मृदा वाला क्षेत्र यानी कि यह क्षेत्र अभी, इस क्षेत्र का अभी निर्माण हुआ है, हाल ही फिलहाल में निर्माण हुआ है, इनका संगठन ज़्यादा नहीं है, ये ज़्यादा संगठित नहीं है। और ज़्यादा संगठित नहीं होने के कारण होता क्या है कि इसमें फैलाव, भूकंप जब भी आएगा तो फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होगी, और यही कारण है कि इन क्षेत्रों में तीव्रता ज़्यादा महसूस किया जाएगा। मैंने प्रीवियस क्लास में ही बताया था कि यदि भूकंप की तीव्रता जो है सेम है, ये मान लेते हैं सेवन मैग्नीट्यूड की भूकंप आई किसी क्षेत्र विशेष में, लेकिन यदि अगर हम बोल सकते हैं कि जो भी क्षेत्र है, जो भी प्लेट है, स्थल मंडल है, या वो, वो यदि संगठित हैं तो उनमें वही तीव्रता जो है कम महसूस होगी, नुकसान कम होगा, क्षति कम होगा। लेकिन सेवन मैग्नीट्यूड का ही यदि भूकंप की प्रक्रिया हो, अगर इन क्षेत्रों में हो जहाँ की जलोढ़क मृदा वाले क्षेत्र हैं या मुर्दार पर्वतीय वाले क्षेत्र हैं, तो यहाँ पे उसी की तीव्रता के कारण नुकसान ज़्यादा होगा, क्षति ज़्यादा होगी, क्योंकि ये जो है उसकी तीव्रता को बढ़ा देते हैं, ये तीव्रता को निर्धारित करने वाले कारक हैं। तो हम देख पा रहे हैं कि जलोढ़क मृदा वाला क्षेत्र में जो है यदि भूकंप की भूकंप की उत्पत्ति होती है तो उन क्षेत्रों में फैलाव और सिकुड़न के कारण भूकंप की तीव्रता में वृद्धि होती है। इसके बारे में मुर्दार पर्वतों की उत्पत्ति हमें सामान्य रूप से पता है कि मुर्दार पर्वत की उत्पत्ति जो है दो प्लेटों के टक्कर के कारण संपीड़न मन संपीड़न बल लगने वाले संपीड़न बल लगने के कारण वलन की प्रक्रिया द्वारा मुर्दार पर्वतों की उत्पत्ति होती है। लेकिन मुर्दार पर्वतों की उत्पत्ति के लिए हमें यह भी पता है कि इनका निर्माण जो है अवसादों से हुआ है, अवसादी चट्टान से हुआ है। इनका निर्माण इनका निर्माण जो है अवसादी चट्टान से हुआ है। और अवसादी चट्टान क्या है? तो ये पहाड़ों, पर्वतों के टुकड़े हैं, छोटे-छोटे उसके अवसाद हैं। जब डेन्यूडेशन की प्रक्रिया के द्वारा पर्वतों या पहाड़ों को काट कर नदियां छोटे-छोटे टुकड़ों में कर कर उसे अवसाद में परिवर्तित कर देती हैं, तब अवसादी चट्टान का निर्माण होता है। ये एक टुकड़ा नहीं है बल्कि कई टुकड़ों से मिला हुआ एक चट्टान है, यह असंगठित है। जब भूकंप की प्रक्रिया होती है तो जो मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र हैं वो क्षेत्र जो है इसके हिसाब से इस क्षेत्र की तीव्रता में वृद्धि हो जाती है। यानी कि अवसादी चट्टान से निर्मित क्षेत्र जो है, जैसे कि हिमालय, हिमालय जो है अवसादी चट्टान से निर्मित पर्वत है, एंडीज पर्वत है, और हम बोल सकते हैं कि कोस्टल उत्तरी अमेरिकी कॉन्टिनेंट का कोस्टल माउंटेन जो है यह मुर्दार पर्वत है और इनका निर्माण अवसादों से हुआ है। इन क्षेत्रों में जब भी भूकंप की प्रक्रियाएं होंगी तो उनकी तीव्रता ज़्यादा हो जाएंगी, क्योंकि इनका निर्माण जो है अवसादी चट्टान से हुआ है। तो ये चीज़ हम देख पा रहे हैं कि जिन भी चट्टानी संरचना का संगठन मुलायम हो या तो असंगठित हो, उनकी भूकंप की तीव्रता में वृद्धि हो जा रही है। मुर्दार पर्वतीय क्षेत्र में अवसादी चट्टान से निर्माण के कारण, पर्वतों के अवसादी चट्टान से निर्मित होने के कारण हिमालय, एंडीज या कोस्टल माउंटेन या और भी बहुत सारे मोड़दार पर्वत हैं जिनकी उत्पत्ति जो है अवसादों के अवसादी चट्टान से हुआ है, उन क्षेत्रों में हम देखें तो भूकंप की तीव्रता अधिक होती है। और जलोढ़क मृदा में जिनका हाल ही फिलहाल में इन मिट्टी का निर्माण हुआ है, ये संगठित है, इनमें जब भूकंप आती है तो इसमें फैलाव और सिकुड़न की प्रक्रिया ज़्यादा होती है। यही कारण है कि इन क्षेत्रों में और भूकंप की तीव्रता ज़्यादा होती है। तो फिलहाल हमने देखा तीन आधार पर देखें हम लोग कि भूकंप की तीव्रता जो है कैसे निर्धारित होती है, कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो भूकंप की तीव्रता को निर्धारित करते हैं। उसमें पहला भूकंप मूल की गहराई, सामान्य बात है, जो भूकंप मूल की गहराई यदि सतह के नज़दीक होगी तो उसकी तीव्रता भी ज़्यादा होगी। यदि हम ये कहें कि चट्टानी संरचना और संगठन जो है, हमने विस्फोटकता के आधार पर देख लिया, चट्टानी संरचना के जो है असंगठित और मुलायम होने के आधार पर देख लिया, और अंततः भ्रंश घाटी और भ्रंश तल के आधार पर भी हमने इसको देखा कि कैसे जो है उसकी तीव्रता निर्धारित होती है। तो दो चीज़ें हमने इन वर्द और अंततः या एक और चीज़ जो थी भूकंपीय तरंग, चूँकि उनकी तरंग की तीव्रता ही अलग-अलग होती है, वो भूकंप की जो भूकंपीय तरंग जो है उनकी विशेषता ही यह है, जैसे पी तरंग की विशेषता यह है कि इसकी तीव्रता कम होती है, एल तरंग की विशेषता यह है कि उसकी तीव्रता सर्वाधिक होती है, और एस तरंग की जो तीव्रता होती है पी से अधिक है लेकिन एल से कम है। तो तीव्रता को निर्धारित करने वाले ये कारण थे। अभी तक जो हमने देखा भूकंप के अंतर्गत तीन पार्ट हम उसके अंतर्गत पढ़ चुके हैं, पांच पार्ट के अंतर्गत हमने उसको पढ़ने के लिए एक क्रमबद्ध तरीके से पढ़ने के लिए हम यहाँ से शुरू किए थे। पहले बार में देखा कि भूकंप क्या है, दूसरे पार्ट में हमने देखा कि भूकंप के कारण क्या है गहराई के आधार पर, और तीसरे पार्ट में हम देख रहे थे कि उसकी तीव्रता को निर्धारित करने वाले या इंटेंसिटी को इफेक्ट करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं। अब हम नेक्स्ट जो भूकंप के बारे में पढ़ने वाले हैं, हम देखेंगे कि भूकंप के कारण क्या-क्या हैं, किन-किन कारणों से भूकंप की उत्पत्ति होती है। तो अब हम भूकंप को भूकंप के कारण के आधार पर पढ़ते हैं। भूकंप के कारण क्या है, भूकंप आने के आखिर कारण क्या है, भूकंप आने के कारण। भूकंप को हमने पांच भागों में बांटकर पढ़ना शुरू किया था, इसको हम चौथे पार्ट के अंतर्गत पढ़ेंगे, भूकंप आने के कारण क्या है। उससे पहले भी एक चीज़ आपको रिकॉल करा दूं, या मैंने कई क्लासों से नहीं बताया है कि जब ये मैंने ज्योग्राफी की इस क्लास को स्टार्ट किया तो एक ये रणनीति थी कि सी जी एल 2021 को ध्यान में रखकर पढ़ाया जाए, लेकिन कुछ तकनीकी गड़बड़ी आने के कारण ये संभव नहीं हो सका कि क्लास आगे चले। लेकिन जब इस समस्या का समाधान हो पाया और क्लास फिर से उसको रेगुलर किया गया तो थोड़ी सी रणनीति में परिवर्तन आया और यह तय किया गया कि आगे की जो भी क्लासेस होंगी वो हायर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स यानी कि यूपीएससी या स्टेट पीसीएस, किसी भी स्टेट पीसीएस के लिए जीएस के विषयों के पीटी और मेंस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। या मैं यूँ कहूँ कि भारत में होने वाले जो भी कंपटीशन है जो जीएस के दायरे के अंतर्गत आते हैं, उसको ध्यान में रखकर इस क्लास को चलाया जा रहा है या मेरे द्वारा यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। और उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि इस क्लास के अंतर्गत हम कंसेप्ट पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, यानी कि विषय की समझ पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, इसके बदले कि कौन-कौन सी चीज़ें याद करने वाली हैं, रटने वाली चीज़ें हैं, उनके जगह पर पूरे क्लास के अंतर्गत या आगे जितने भी क्लास आने वाले हैं या दूसरे विषय की जो भी क्लास यहाँ मैं कवर कराने वाला हूँ, सबको हम कंसेप्ट के आधार पर पढ़ेंगे ताकि हायर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स यानी कि यूपीएससी के पीटी के सवाल को आप सॉल्व कर सकें, स्टेट पीसीएस के पीटी के पीटी और मेंस के सवाल को सॉल्व कर सकें। पीटी में सपोज दैट आप सम, मान भी लीजिए कि आप अच्छा कर पाते हैं तो मेंस में स्टेट पीसीएस का मेंस हो या यूपीएससी जीएस का मेंस हो, आपको उसमें कंसेप्ट लिखना होता है और आपसे वो उम्मीद करता है यूपीएससी या बीपीएससी या कोई भी स्टेट पीसीएस यूपीपीसीएस की आप विषय को, आपकी विषय की समझ क्या है, आपके विषय की समझ को वो वहाँ पे जांचा जाता है, परखा जाता है। उसी हिसाब से उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे कंसेप्ट पर आधारित क्लास जो है मेरे द्वारा स्टार्ट किया गया है, या मैं यूँ कहूँ कि the core YouTube channel जो है उसके द्वारा स्टार्ट किया गया है। तो आप यहाँ पे बड़ी इत्मीनान से, शांति से, ध्यानपूर्वक आप इस क्लास को कवर करें। आपके लिए यह क्लास जो हायर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स चाहे स्टेट पीसीएस हो या यूपीएससी हो, जीएस का जो भी दायरा हो, पीटी और मेंस का, उसको यहाँ से कवर किया जाएगा। एसएससी, रेलवे और जितने भी एग्जाम है, जब एक बार आप इस लेवल पर तैयारी कर पाते हैं तो कोई भी एग्जाम आपसे बचा नहीं रह जाता जीएस के दायरे के अंतर्गत। तो इसी को ध्यान में रखकर यहाँ पे क्लास चलाया जा रहा है। तो अब हम भूकंप के कारण को देखते हैं। अब तक हमने भूकंप क्या है वो देखा था, भूकंप कितने प्रकार के हैं ये देखे थे, भूकंप की तीव्रता को निर्धारित करने वाला कारण देखे थे। अब देखते हैं कि भूकंप आने के क्या कारण है। तो भूकंप आने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जिसमें एक कारण जो है प्लेट टेक्टोनिक या मैं यूँ कहूँ कि अर्थ मूवमेंट है। तो इस ये जो अर्थ मूवमेंट है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि आज के क्लास के अंतर्गत उतना ज़्यादा वक्त बचा नहीं है। तो कल पूरे क्लास के अंतर्गत हम भूकंप आने की जो कारण है उसको प्लेट टेक्टोनिक या अर्थ मूवमेंट के संदर्भ में देखेंगे और देखेंगे कि जब अर्थ मूवमेंट हो रहा है तो कितनी तीव्रता की या किस किस स्थान पर किस किस तीव्रता की भूकंप आ रहे हैं, उसको बड़ी विस्तार से हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत देखेंगे। आज के क्लास के अंतर्गत जो छोटी चीजें हैं जो भूकंप के कारण बन सकते हैं उनको हम ध्यान में रखकर आज के क्लास को हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भूकंप आने के कारण क्या है। भूकंप आने के कारण दो तरीके से हो सकते हैं। एक हो सकता है, थोड़ा सा इसको अलग तरीके से हट के पढ़ते हैं, एक जो हो सकता है कि बाह्य कारक हो सकता है और दूसरा जो है आंतरिक, आंतरिक कारक हो सकता है। बाह्य कारक और आंतरिक कारक दो चीजें हो सकती हैं भूकंप आने के। बाह्य कारक के अंतर्गत क्या आएगा? बाह्य कारक के अंतर्गत एटमॉस्फेयर आएगा, एटमॉस्फेयर के अंतर्गत क्लाइमेट आएगा, क्लाइमेट के अंतर्गत वेदरिंग का प्रोसेस आएगा, एरोजन आएगा। बाह्य कारक के अंतर्गत सामान्य रूप से हम कहें तो डेन्यूडेशन का प्रोसेस आएगा। डेन्यूडेशन का पूरा प्रोसेस हम लोग बड़ी विस्तार से पढ़े हैं। ये एक काफ़ी दिलचस्प और काफ़ी इंटरेस्टिंग और कंपटीशन के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। अगर आप नहीं पढ़े हैं तो इसको प्रीवियस क्लास में जाकर पढ़ें। और आंतरिक कारणों के अंतर्गत जो है सिंपल जो है अर्थ मूवमेंट आएगा। अर्थ मूवमेंट के अंतर्गत हमने देखा था प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी हो रहा है, प्लेट टेक्टोनिक हो रहा है। और प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के अंतर्गत हमने पूरे छः से सात क्लास के अंतर्गत कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट को पढ़ा और देखा कि वहाँ पे किस किस प्रकार से भूकंप की उत्पत्ति हो रही थी। लेकिन एक बार इसको हम भूकंप के संदर्भ में पढ़ेंगे। उस वक्त जो हम, हम भूकंप पढ़ रहे थे वो प्लेटों के मूवमेंट के संदर्भ में पढ़ रहे थे, जब प्लेट जो है ड्रिफ्ट कर रहे थे उसके संदर्भ में पढ़ रहे थे। लेकिन नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत जब हम ये पढ़ेंगे अर्थ मूवमेंट जो भूकंप के कारण है, हम मेनली फोकस करेंगे कि भूकंप के संदर्भ में पढ़ा जाए। डेन्यूडेशन वाला प्रोसेस जो है इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे कवर करेंगे, अभी फिलहाल इसको हम रहने देते हैं। तो दो कारक हो सकते हैं, एक आंतरिक कारक हो सकता है और एक बाह्य कारक हो सकता है। एक डेन्यूडेशन का प्रोसेस हो सकता है। डेन्यूडेशन में होता क्या है, डेन्यूडेशन में सामान्यतः उच्चावच का निम्नीकरण होता है। यदि कोई ऊंचे क्षेत्र हैं उनका कटाव छटाव होता है, काट छाट होता है, इनमें टूट फूट होता है और ये जो है वेदरिंग होकर इनका अवसादों में टूट कर ये बिखर जाते हैं और इनका निम्नीकरण होता है। यानी कि ऊंचे भाग वाला जो क्षेत्र है वेदरिंग के प्रोसेस के द्वारा, डेन्यूडेशन के प्रोसेस के द्वारा उनमें टूट फूट की प्रक्रिया होती है, काट छाट की प्रक्रिया होती है। और यह क्षेत्र जब कट फट के, टूट फूट के या अपक्षयित होके अवसादों में बढ़ जाते हैं तब इनका समतल निर्माण होता है, समतल का निर्माण होता है, यानी कि स्थान जो है बराबर हो जाते हैं। तो डेन्यूडेशन के प्रोसेस यही प्रक्रिया चलती है। और इसी प्रोसेस के कारण जब अवसाद जो है किसी एक जगह पर इकट्ठा हो जाते हैं, चूंकि पृथ्वी जो है एक संतुलन की अवस्था में है, स्थिर है, जब वो संतुलन की अवस्था में है तो स्थिर है। जब इन क्षेत्रों का कटाव काट छाट होगा, इनमें टूट फूट होंगी और ये अवसाद जो निर्मित होंगे उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाएगा।
तब यहाँ हो सकता है कि पृथ्वी के संतुलन में गड़बड़ी आए, असंतुलन की स्थिति पैदा हो, और इस असंतुलन को संतुलन में करने के लिए जब अर्थ मूवमेंट करता है, गति करेगा, उसमें हलचल होगी, तब जाकर हम कह सकते हैं कि भूकंप की उत्पत्ति होगी। तो डेनुडेशन का एक प्रोसेस हो, ये हो सकता है। असंतुलन की स्थिति को हम और भी बहुत आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। हम यहाँ पे भूकंप के छोटे-छोटे जो कारक है फिलहाल उसको देख लेते हैं, और नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत जो मेन कारक है यानी कि प्लेटो का मूवमेंट जो मेन कारक है, मुख्य कारण है उसके, उसको हम पढ़ेंगे। एक चीज़ यहाँ पे हम और बोल सकते हैं कि दूसरा कारक क्या हो सकता है, ज्वालामुखीयता। ज्वालामुखीयता, या हम ये बोले कि ज्वालामुखी और भूकंप के संबंध, ज्वालामुखी और भूकंप के संबंध। तो एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि पृथ्वी के सतह पे चाहे जो भी जगह हो, चाहे प्लेट सीमांत हो, अपसारी प्लेट सीमांत हो, या अभिसारी प्लेट सीमांत हो, या मुर्दार पर्वतीय क्षेत्र हो, या गर्त वाला क्षेत्र हो, पृथ्वी के सतह पर चाहे कोई भी क्षेत्र हो, जहां ज्वालामुखी की प्रक्रिया होगी वहां पे संभावना है कि भूकंप की प्रक्रिया जरूर होगी। भूकंप की प्रक्रिया होनी है, भूकंप की प्रक्रिया होनी है, ये गारंटी है। बहुत कम मात्रा में हो, उसकी इंटेंसिटी बहुत कम हो, लेकिन जिन भी क्षेत्रों में पृथ्वी के सतह पर जिन भी क्षेत्रों में ज्वालामुखी का उद्गार होता है, ज्वालामुखी जब सतह पर आता है, जब उसका विस्फोट होता है, तब वो क्षेत्र भूकंप की प्रक्रिया को पूरा करेगी। यानी कि पृथ्वी के सतह पर जो भी क्षेत्र ज्वालामुखीयता से संबंधित है वह भूकंप से भी प्रभावित क्षेत्र कहलाएंगे। यानी जो भी क्षेत्र, जो भी क्षेत्र पृथ्वी के सतह पर है ज्वालामुखी क्षेत्र के से प्रभावित क्षेत्र हैं, तो ये संभव है कि वह क्षेत्र भूकंप की दृष्टि से भी संवेदनशील और प्रभावित क्षेत्र होंगे। लेकिन यह शर्त भूकंप के संदर्भ में नहीं लगता। हम ये नहीं कह सकते हैं कि पृथ्वी के सतह पर जिन जगहों पर भूकंप की उत्पत्ति होती है वहां ज्वालामुखी की भी उत्पत्ति होगी, ये सत्य नहीं है। हो सकता है कि ज्वालामुखी की उत्पत्ति हो और उसके साथ भूकंप की उत्पत्ति हो, लेकिन ये गारंटी नहीं है कि जहां भूकंप की उत्पत्ति होगी वहां ज्वालामुखी की भी उत्पत्ति होगी। एग्जाम्पल के तौर पर हिमालयी क्षेत्र में हम देख सकते हैं, हिमालयी क्षेत्र जो है भूकंप की दृष्टि से एक संवेदनशील क्षेत्र है, सेंसिटिव एरिया है, लेकिन वहाँ पे ज्वालामुखी प्रक्रियाएं नहीं होती हैं। तो एक चीज़ तो यहाँ से क्लियर हो गई कि पृथ्वी के सतह पर जितने भी ज्वालामुखी क्षेत्र हैं वो सब भूकंप के दृष्टि से एक संवेदनशील क्षेत्र हैं, वहाँ वो भूकंप का आना तय है। लेकिन जो भी क्षेत्र भूकंप से प्रभावित क्षेत्र हैं वहाँ ये जरूरी नहीं है कि ज्वालामुखीय प्रक्रियाएं भी हो। अब हम भूकंप आने के तीसरे कारण को देख सकते हैं, संभावित कारण है यह, संभावना है कि इस कारण से भी भूकंप की उत्पत्ति होती है। मैं अभी भी बोल रहा हूं कि जो मुख्य कारण है भूकंप की, अर्थ मूवमेंट, उसको हम अलग से कल एक पूरे क्लास के अंतर्गत देखेंगे और एक दूसरे कारण को भी देखेंगे जो असंतुलन की स्थिति के कारण भूकंप की उत्पत्ति होती है। भूकंप के दो कारण कल हम उसको कवर करेंगे। आज ये हम लास्ट कारण इसको देखते हैं आज क्लास के अंतर्गत। तो हम कह सकते हैं कि भ्रंश घाटी में, भ्रंश घाटी में समुद्री जल के जाने के कारण, समुद्री जल के जाने के कारण भूकंप की उत्पत्ति हो सकती है, भूकंप की उत्पत्ति हो सकती है। भूकंप उत्पत्ति का एक यह भी कारण हो सकता है, भ्रंश घाटी में समुद्री जल के जाने के कारण भूकंप की उत्पत्ति हो सकती है। क्या लॉजिक है? तो यहाँ पे सीधा संदर्भ है सिर्फ earthquake से, भूकंप से। जब भ्रंश घाटी से होते हुए समुद्री जल अंदर की तरफ जाएंगे, जहां तापमान अत्यधिक है, जहां लावा निर्माण की प्रक्रिया हो रही है, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, जब ये अंदर की तरफ भ्रंश घाटी से होते हुए जल जो है अंदर की तरफ जा रहा है, जल जो है अंदर की तरफ जा रहा है, तो जहां इन क्षेत्रों में टेम्परेचर, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है और इस टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण होगा क्या कि गैस का निर्माण होगा, वाष्प का वेपराइजेशन होगा, पानी का वेपराइजेशन होगा। क्योंकि यह मात्रा पानी की न मात्रा कम होगी, पानी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होगी, तो जब पानी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होगी तो उससे बनने वाले गैस भी काफ़ी ज़्यादा होंगे। भूकंप आने के लिए गैस प्रभावी हो सकते हैं, लेकिन उसकी मात्रा काफ़ी ज़्यादा होगी। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि भ्रंश घाटी से जब समुद्री जल होकर भ्रंश घाटी के अंदर जाती है तब उनका वेपराइजेशन होता है और वेपराइजेशन के द्वारा गैस का निर्माण होता है और यही गैस जब पृथ्वी के आंतरिक परतों पर दबाव डालती हैं, बाहर निकलने के लिए चेष्टा करती है, प्रयोग, बाहर निकलने के लिए प्रयास करती हैं और अंदर से जो है ऊपरी सतह पर दबाव डालती हैं, तब भूकंप आने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि जल के अंदर जाने के कारण, जल के भ्रंश घाटी में, भ्रंश घाटी में जाने के कारण होगा क्या, जहां तापमान, जहां टेम्परेचर ज़्यादा है, यहाँ पे वेपोराइजेशन होगा, वेपोराइजेशन होगा यानी कि वाष्पीकरण होगी और इस वाष्पीकरण के द्वारा क्या होगा, गैस का निर्माण होगा और ये गैस जब पृथ्वी के सतह पर आने के लिए प्रयास करेंगी, आने के लिए प्रयास करेंगी, तब इनके द्वारा लगने वाले बल के कारण, जब यह अंदर से पृथ्वी के सतह पर बल लगाएंगी, इस लगने वाले बल के कारण कंपन की स्थिति उत्पन्न होगी, तो हम कहेंगे कि भूकंप की संभावना बन जाती है। यानी कि एक कारण यह भी हो सकता है भूकंप के कई कारणों में। पहले कारण के अंतर्गत हम देखें कि ज्वालामुखी भी भूकंप का एक कारण हो सकता है। भूकंप का कारक जो है बाह्य कारक भी हो सकते हैं, आंतरिक कारक भी हो सकते हैं। और अंत में हमने देखा कि समुद्री जल के भ्रंश घाटी में प्रवेश करने के कारण भी वाष्पीकरण की प्रक्रिया प्रक्रिया के द्वारा गैस की उत्पत्ति होने के कारण, जब यही गैस गैस की उत्पत्ति के बाद जब ये गैस बाहर निकलने की चेष्टा करते हैं, भूगर्भ से बाहर निकलने की चेष्टा करते हैं और पृथ्वी के आंतरिक परतों पर दबाव डालते हैं, जिसके कारण भूकंप की उत्पत्ति पृथ्वी के सतह पर होती है या हो सकती है। तो इस तरीके से हमने भूकंप के लगभग दो क्लास कंप्लीट किया। कल के क्लास के अंतर्गत हम भूकंप के कारणों को विस्तार से पढ़ेंगे। आज जो छोटे कारण थे, जो गौण कारण थे, उनको हमने देखा और समझा। और कल जो हो गए भूकंप के कारणों के अंतर्गत एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट होगी, असंतुलन की अवस्था जब पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न होती है, किस प्रकार यह असंतुलन की स्थिति उत्पन्न होती है उसको देखेंगे। और प्लेटों के मूवमेंट के कारण जो भूकंप की उत्पत्ति होती है उसको भी हम पढ़ेंगे। और यहाँ पे हम भूकंप के संदर्भ में उस चीज़ को पढ़ने जा रहे हैं। तो आज के क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।